हे गाईस तो आज 62 में मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ festive wear collection जिसमें मैं आपके साथ उसाद कूरता सेट इतनिём कौड सेट और जॉलरी और काफदान कूरती का जो collection है मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ like वीडियो को आखिर तक जरूर से देखते रहे और इन में से आपको कोई भी प्रोड़क्त पाई करना हो तो इसकी जो लिंक है मैं आपको निचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दोंगी और वीडियो अगर आपको थोड़ा भी हेल्फुल लगे और पसंद आए तो वीडिय जो कि फिटिंग वाइज बिल्कुल भी परफेक्ट आया है इसमें आपको राउंड नेक मिलेगा और नेक लाइंग के साथ योग पार्ट में आप देखोगे तो आपको थ्रेड से बनी हुई डिटिलिंग रिसीव हो जाती है यहां पे आपको थ्री बटन की डिटिलिंग बैक साइड से प्लेन में रिसीव होगा साथ इसमें आपको फुल लेंद वाली स्लीव मिल जाती है यहां पे आपको थ्रेड से बनी हुई डिटिलिंग के साथ बॉडर जो है आपको कुछ इस तरीके से रिसीव हो जाती है और इसका जो फैब्रिक है डिसीजर रियॉन बॉडर दी गई है और इसका भी जो फैब्रिक है डिसीजर रियॉन फैब्रिक और एपीस जो है मुझे बहुत ही प्यारा लगा बहुत ही स्टाइलिश और एलिगंट सा पीस है एक मेरे पास है एक बहुत ही ब्यूटिफुल सा पिंक कलर का कॉर्ट सेट कुछ इस तरीके का पीस है आप देख सकते हो इतने के लिए बिल्कुल बे परफेक्ट पीस होने वाला है जो के पहनने के बाद काफी सुन्दर लगने वाला है इसमें आपको पैंट विच शॉर्ट कूर्ती मिलेगी बात करें अगर कूर्ती की तो या पे भी नेक है और नेक लाइन में आपको बहुत ही खूबसूरत सी जरीवर्क की डिटेलिंग दी गई है साइड में प्रॉकेट दी गई है इसमें कुछ इस तरीके से बॉर्डर रिसीव हो जाती है यू कैन सी द बॉर्डर और इसे पहनने के बाद इसका जो लुक है आप ट्रायन पार्ट में देखी सकते हो एक जो आपको एक स्ट्रेट पैंट रिसीव हो जाता है मैं आपको फुली लस्टिकेटेट बैंड मिलेगी पूरी पैंड आपको प्लेन में रिसीव हो जाती है नीचे में कुछ इस तरीके एपीज भी जो है मुझे बहुत ही प्यारा लगा फेस्टिव लुक के लिए बिल्कुल भी पॉफेक्टी सही है तो आप इसे जरूर से ट्राय करें नेक्स्ट में आपके साथ और एक वाइट कलर का कॉट्सेट शेयर करने वाली हूँ इसमें मैंने लार्ट साइड चूज किया था इसमें आपको शौर्ट कुर्ती विद पैंड जो है रिसीव हो जाती है करें बैक जो है बिल्कुल भी प्लेन में आएगा यहापे आपको तरी कॉटन स्लिव मिलेगी यहापे कुछ इस तरीके की बॉडर भी दी गई है इसका फाब्रीक जो है आपको कॉटन और रियोन मिक्स में आएगी तो बहुत ही सुन्दर सा पीस है इसके साथ हमें जो है एक से ट्राय कर सकते हैं नेक्स में आपके साथ तो कापतन कुर्थी जो है शेयर करने वाली हूँ जिसमें सबसे पहला है इस प्यूर्टिफुल सा ब्लैक कलर का कुर्था इसमें मीडियम इसमें आपको मिलेगी राउंड नेक लाइन में आपको डोरी के साथ पैरे-पैरे से टैस है और बैक साइड से आपको बिल्कुल भी सेम प्लेन में ही रिसीव हो जाता है इसका जो फैब्रीक है यह 100% रियॉन फैब्रीक और एक उर्टा जो है मुझे बहुत ही पसंद आया इसका कलर कॉंट्रास तो एक उर्टा जो है आप जरूर से ट्राय कर सकते हैं इस मेरे पास की तो पूरा कूर्टा जो है आपको प्लेन में आएगा नीचे बॉर्डर लाइन में कुछ इस तरीके की टाय अडाय वाली प्रिंट रसीव हो जाती है इसका जो फैब्रीक है इस इस जा क्रश चॉर्जट फैब्रीक अरंदर में कोई भी लाइनिंग ना होने की कारण एह ह अगर कूर्टी की तो यहाँ पर हमें स्ट्रेट कूर्टा रिसीव हो जाता है यहाँ पर हमें मिलेगी वीन नेक लाइन के अंदर जो है आपको कुछ इस तरह के से प्लेन में आएगा और नेक लाइन में आपको जरीवर के साथ ब्यूटीफिल सी बॉर्डर दी गहीं है बॉर्डर लाइन से बॉर्डर लाइन तक आपको कुछ इस तरीके से पाइपिंग रिसीव हो जाती है जो कि बहुत ही सुन्दर लग रही है और नीचे में कुछ भी अलग से बॉर्डर वगेरा नहीं है और बैक भी जो है आपको बिल्कुल पी प्लेन में आएगा 3-4 स्लीव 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 में बॉर्डर लाइन में कुछ इस तरीके की डिटिलिंग दी गई है इसका जो फैब्रिक है इस सिल्क ब्लेंड में आएगी जो कि बहुत ही सॉफ्ट अला फैब्रिक है अंदर में कोई भी लाइनिंग वगेरा नहीं है इसके साथ हमें चो है एक पैंट रिस दुपट्ट्टम का प्रिट हो जाती है पाँप के संडर बान स्कॉफिर्ण में जींडों जाना में में चाहिक तो पाशी अएगी हां कुरा व स्सकूरा वगेरा कह truck हஜर्ज कमश्न आट लगेरा से बहुत ही इंगेजम में जयाते हैं अब के शुछ कि लाइं दूबंटा म पूरे ही दुपट्टे में आपको कुछ इस तरीके से वाइट और पिंक कलर में जिक्जक पैटर्न वाली प्रिंट रेसीव हो जाती है चारों कि नारों पे जरी वाली बॉर्डर दी गई है फैब्रिक की जो कॉलेटी है बहुत ही सॉप्ट फैब्रिक है यह एंड स्टैंडर यह तीनों ही रिसीव हो जाता है और बात करें अगर कुर्टे की तो कुर्टा कुछ इस तरीके का हमें रिसीव हो जाता है इस ट्रेट कुर्टा है नेकलाइन आप देख सकते हो राउंड नेकलाइन के साथ योग पार्ट में आपको जरी ठ्रेड और सीक्वेंस की ब्यूट से इंब्रोडरी दी गई है इसके इलावा ओलोवर गुर्ता जो है आपको फ्रंट और बैक साइड से विल्कुल भी प्लेन में रिसीव हो जाता है यहां पे आपको मिलेगा थ्री कॉर्टर स्लीव और इसका जो मटेरियल है आपको चंदेरी कॉटन में रिसीव होगी अंदर म बहुत ही सॉफ्ट वाला मटेरियल है इसके साथ हमें जो है दुपटा दिया गया है जो कि इस तरीके से सीफॉन फाब्री का दुपटा ही है चारो किनारों पर कुछ इस तरीके से वाइट कलर में बॉर्डर दी गई है कुर्ता सेड भी जो है मैं आपको हाइली सजेस्ट कर इसमें ब्राउन एंड ब्लू कलर के कॉंबिनेशन में है और इसमें हमें कॉर्ता पैंड दुपट्ठा इतीनो ही रिसीव हो जाता है बात करे है अगर कूर्ते की तो इसमें हमें ब्रहभ द्रा रिसीव हो जाएगा Jeremiah को फुल थे अप्रस्रे ऑर प्र साथ साथ एक भी रिसीव हो जाता है, you can see the border, quality is top notch, बैक आपको बिल्कुल भी प्लेन में रिसीव होगा, यहाँ पे हमें मिलेगी full length वाली sleeves, इसमें भी आपको पूरा ही कुछ इस तरीके से चोटे-चोटे सी बूटिया दी गई है, इस तरीके से border दी गई है, पहनने के बाद बहुत ही इसके साथ हमें पैंट रिसीव हो जाता है, जोकी straight पैंट है, और इसमें हमें मिलेगी fully elasticated band, यहाँ पे आप देखो गए तो कुछ इस तरीके से border रिसीव हो जाती है, पूरा पैंट आपको plain में रिसीव हो जाती है, और इसका जो material है, आपको butter silk में रिसीव हो जाती है, इस इसके साथ हमें जो है एक दुपट्टा दिया गया है, जोकी blue color के contrast में है यह, and this is the beautiful beautiful दुपट्टा, तरचट के fabric के ऊपर आपको पूरा ही कुछ इस तरीके का work रिसीव होगा, देख सकते हो इसकी quality बिल्कुल भी standard size का दुपट्टा ही यह, एक उर्ता सेट जो है बिल्कु से पहला है, बहुती trendy सा earring, यहाँ पे आप देखोगे तो आपको diamond की detailing receive हो जाती है, बहुती heavy सा earring है, जोकी आपको मिल रहा है, only 243 रूपीज में, और all over look जो है, आप आप देखी सकते हो, बहुती खूबसूरत लगने वाला है, मेशो पे आपको इसमें कम से कम चे से 7 color option जो है, मिल जाते हैं, तो आप इसे definitely check out कर लेना, इसमें दिखाने वाली हूँ, बहुती प्यारा पीस, जिसमें आपको कुंदन और pearl की detailing receive हो जाती है, यहाँ पे mirror की detailing भी दी गई है, तो all over पहनने के बाद इसका जो look है, यह कुछ इस तरीके का आने वाला है, और इसमें भी आपको काफी सारे color option देखने के लिए मिल जाएंगे, और इसकी price है मेशो पे only 175 रूपीज, नेक्स में आपके साथ बहुती खूप सूरत सा South Indian choker शेर करने वाली हूँ, इसमें आपको center में जो है, पिकॉक और टेमपल की कुछ इस तरीके की detailing receive हो जाती है, साथी साथ परल की detailing भी दी कई है, ये पैने के बाद बहुती जादा प्यारा लुक आने वाला है, जो कि कुछ इस तरीके का all over look आप देख सकते हो, और इसके साथ हमें जो है कुछ इस तरीके की earring दी गई है, जो कि बहुती सुन्दर है, size wise और लुक भी जो है बहुती सुन्दर लग रहा था और इसकी price है मेशो पे only 268 रुपीज, तो price के according quality जो है मुझे बिल्कुल भी top notch लगी तो आप इससे भी जो है definitely check out कर सकते हैं, next मैं आपके साथ एक simple और sober सा necklace से share करने वाली हूँ, इससे आप इतनिक look के साथ western look के लिए भी जो है जरूर से dry कर सकते हैं, और पहनने के बाद बहुती सुंदर लगने वाला है, और look at the quality, एक साथ से quality भी जो है काफी अच्छे दी गई है और यहाँ पे आपको diamond की detailing मिलेगी, पहनने के बाद all over look जो है बहुती simple, sober और elegant सा आने वाला है, इसके साथ हमें जो है छोटे छोटे से दो earring दिये गए है, जो की कुछ इस तरी प्राइज है मेशो पे only 184 रुपीज, तो प्राइज के according quality जो है काफी अच्छी लगी मुझे, तो आप इसे भी जो है festive look के साथ wedding look के लिए भी जो है जरूर से try कर सकते हैं, next और इस haul का last piece share करने वाली हूँ, जो की होने वाला है this beautiful सा jewelry set, प्राइज के according quality भी जो है काफी पैनने के बाद इसका जो look है, बहुत ही खूपसूरत लगा मुझे, ती साथ यहां पे आप देखोगे तो बहुत ही पैरे-पैरे से दो earring भी दिये गए है, इस jewelry set की जो प्राइज है यह आपको मिल रहा है, मेशो पे only 284 रुपीज में, तो प्राइज के according quality वाइज आप इ helpful लगी हो तो वीडियो को please do like, share and subscribe my channel, तो फिर से मिलते हैं next मेशो होल के साथ, तब तक bye bye and take care